This paneer tikka gravy is one of my favourite and full of flavours. तो यहाँ पे हमने एक बोल में ले लेना है गाढ़ा दही लगभग एक कप के करीब। यहाँ पे मैंने लिया है बेसन लगभग आधा कप के करीब, फॉलोड बाय सम कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी एंड सरसों का तेल। रॉ सरसों का तेल लिया है क्योंकि इस मैरिनेशन की जान है ये सरसों का तेल। यहाँ पे हमने डाला है पनीर लगभग 200 ग्राम्स एंड यहाँ पे मैंने वेजिटेबल्स यूज़ किए हैं जैसे कि टमाटर, शिमला मिर्च, प्याज। आप चाहें तो red and yellow bell pepper भी यूज़ कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगेगा। उसके बाद एक क्विक मिक्स देने के बाद यहाँ पे हम ऐड करने वाले हैं salt as per taste and यहाँ पे उसके बाद हम डालेंगे अपना गरम मसाला। वो शूट करना मैं भूल गई थी, तो गरम मसाला ऐड करने के बाद एक से अच्छे से क्विक मिक्स दे देंगे। ध्यान रखिएगा कि पनीर एंड वेजिटेबल्स अच्छे से कोट हो जाएं। रेस्ट देना at least for half an hour. Marinate किए हुए वेजिटेबल्स एंड पनीर को मैंने स्क्वेयर्स पे लगा के इसे डायरेक्टली गैस पर भून लिया है। आप चाहे तो तवे पे या फिर फ्राई पैन में भी इसे भून सकते हैं। वैसे तो ये paneer tikka रेडी हो चुका है, आप इसमें नींबू स्क्वीज करके एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन हम बना रहे हैं ग्रेवी। तो यहाँ पे मैंने लिया है ऑयल, उसमें मैंने डाला जीरा फॉलोड बाय the chop प्याज। उसके बाद हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। फिर हमने यहाँ पे डाला है चार छोटे टमाटर की प्योरी। आप चाहे तो बाज़ार की प्योरी ले सकते हैं, लेकिन फ्रेश वाली प्योरी का मज़ा ही अलग आता है। इसके बाद हमें ढक के पकाना है at least for ten to fifteen minutes slow flame. यहाँ पे हमारी ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। फिर यहाँ पे मैंने डाला है रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, सूखा धनिया powder and salt as per taste. देखिए ग्रेवी में हमारे सॉल्ट नहीं है, बट ध्यान से डालिएगा नमक, क्योंकि हमारे मैरिनेशन में ऑलरेडी नमक डला हुआ है। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा ही नमक डाला है। ग्रेवी रेडी हो चुकी है। अगर आपको थोड़ी ड्राई लग रही है ग्रेवी तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या फिर फ्रेश क्रीम ऐड कर सकते हैं, या घर की मलाई भी चलेगी। यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया अपना paneer tikka और जो थोड़ा मैरिनेशन बचा था वो भी मैंने इसमें ऐड करके, जिससे कि हमारे फ्लेवर्स और ज़्यादा एनहेंस हो जाए। That's it. आपको बस अब पाँच मिनट का वेट और करना है, स्लो फ्लेम पे पकाना है। बस आपकी paneer tikka gravy की सब्ज़ी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। Then उसके बाद आप चाहें तो इस पर थोड़ा सा धनिया स्प्रिंकल कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे नहीं किया है। एंड आप चाहें तो थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने इसलिए ऐड नहीं किया है ऊपर से क्योंकि हमने paneer tikka में ऑलरेडी अच्छे से डाल दिया था। एंजॉय करिए तंदूरी रोटी या फिर नान के साथ में, और, और भी ऐसी recipes के लिए फॉलो कर लीजिए। Thanks for watching.